Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज से हम आपको narration पढ़ाने वाले हैं, यानी कि Direct and indirect speech. और फ्रेंड्स, अगर हम चाहें तो हम narration एक ही वीडियो में ही सीख सकते हैं। लगभग एक से डेढ़ घंटे का एक वीडियो होगा जिसमें narration के सभी रूल्स आपको बता दिए जाएंगे। बट फ्रेंड्स, ये सीखने के लिए आपको कोई जल्दबाजी नहीं करनी है, तो ये कुछ पार्ट्स में आपको पूरा narration पढ़ाया जाएगा। तो ये इसका फर्स्ट पार्ट है। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि narration होता क्या है। तो जैसा कि ये narration वर्ड जो है ये नरेट से बना हुआ है। नरेट यहाँ पे एक वर्ब है और narration क्या हो गया, एक नाउन हो गया। तो नरेट का मतलब क्या होता है, कोई भी स्टोरी है या फिर कोई इंसिडेंट, कोई भी घटना है, उसका वर्णन करना, उसको किसी से बताना, इसी को हम नरेट कहते हैं। तो जब भी हम किसी के द्वारा कही गई बात को या किसी घटना को किसी को बता रहे हों तो उसको बताने का हमारे पास दो तरीका होता है। किसी ने कोई बात कहा है, मान लेते हैं एक लड़का यहाँ पे है रोहन, मान लेते हैं ये एक लड़का है रोहन। अब ये कोई बात कहता है सोहन से, ये कोई बात कह रहा है सोहन से, रोहन ने सोहन से कहा। अब सोहन ने जब इसकी बात को सुना तो अब ये इसकी बात को किसी और से कहेगा। सोहन मान लीजिए इस बात को कहता है, आ, ये रोहन है, मान लेते हैं ये रोहन है, और ये कह रहा है किससे, सोहन से। अब मान लेते हैं कि सोहन ने इसकी बात को सुना और उसके बाद उससे रहा नहीं गया, वो इसी बात को बता दिया जाके मोहन से। तो यानी कि ये जो सोहन है, सोहन ने क्या किया, रोहन की कही गई बात को नरेट किया किससे, मोहन से। तो इसी को हम कहते हैं narration. वास्तव में इसमें अगर देखा जाए तो इसमें लोग चुगली करते हैं एक दूसरे की। रोहन ने कोई बात कही सोहन से, अब सोहन ने जब वो बात सुना तो उसका पेट फूलने लगा। अब वो बात किसी और से बताना चाह रहा है। तो मान लेते हैं कि अगले दिन वो मिला मोहन से, और फिर ये सोहन जो है, जो बात रोहन ने कही थी वो बात अब बता रहा है मोहन को। तो जब ये सोहन रोहन की बात को बताएगा तो उस बात को बताने का उसके पास दो तरीका है। यानी कि जब भी किसी के द्वारा कही गई बात को हम किसी और से कहते हैं तो उसको कहने का हमारे पास दो तरीका होता है। एक तो रोहन ने जैसे उस बात को कहा बिल्कुल एज it is वो मोहन से बता दे, जैसे ही रोहन ने कहा है जिस बात को बिल्कुल सेम वैसे ही वो बात वो मोहन को बता दे, तो उसको हम कहते हैं Direct speech. यानी कि जैसा रोहन ने कहा Direct उस चीज़ को मोहन के पास पहुंचा देना बिना किसी Changing के, वो कहलाएगा हमारा Direct speech. लेकिन अब ये जो सोहन है ये रोहन की बात को जब मोहन को बता रहा है तो उसको वहाँ पे वो अपने वर्ड्स यूज़ कर रहा है, अपने तरीके से उस बात को बता रहा है, यानी कि अब वहाँ पे थोड़ा सा Changing आ जाएगा, तो उसको हम कहते हैं Indirect speech. किसी भी बात को डायरेक्टली बताना Direct speech कहलाता है, जैसा उसने कहा सेम वैसे बता देना Direct speech है। और उसी बात को अपने तरीके से बताना कहलाता है Indirect speech. तो हम इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे मान लेते हैं she said to me, she said to me, You are looking, you are looking handsome today, handsome today. वास्तव में वीडियोस में तो मैं बिल्कुल भी हैंडसम नहीं लगता हूँ। तो she said to me you are looking handsome today. उसने मुझसे कहा कि आप आज बहुत हैंडसम लग रहे हो, बहुत अच्छे लग रहे हो। तो अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, उसने किससे कहा है? मुझसे कहा है, उसने मुझसे कहा है। और क्या बात कही है? You are looking handsome today. तो यहाँ पे जैसा उसने कहा सेम वैसा ही इसमें लिख दिया गया है कि उसने मुझसे कहा कि you are looking handsome today. तो यानी कि ये जो हमारा स्पीच है ये Direct speech है। ये क्या है? Direct speech है। उसने जैसा कहा कि तुम आज अच्छे लग रहे हो, वही चीज़ यहाँ पे एज इट इज़ लिखा गया है। तो यानी कि Direct speech है। अब इसी बात को अगर मैं, उसने किससे कहा है? मुझसे कहा है। अब यही बात मैं अगर किसी और को बताऊंगा तो किस तरीके से बताऊंगा? तो मैं इस तरीके से बता सकता हूं कि she told me, she told me that I was, I was looking, I was looking handsome, handsome that day. तो अब यहाँ पे देखिए, जब मैंने उसी बात को किसी और से बताया तो मैंने किस तरीके से बताया कि she told me that, उसने मुझसे बत-, उसने मुझे बताया कि I was looking handsome that day, मैं उस दिन अच्छा लग रहा था। क्योंकि अब ये बात उसी दिन की नहीं है, अगले दिन की ये बात है। अगले दिन मैंने किसी और से कहा कि उसने मुझसे क्या कहा था। तो ये चीज़ मैंने इस तरीके से बताया कि she told me that, उसने मुझे बताया था कि I was looking handsome that day, मैं उस दिन बहुत अच्छा लग रहा था। अब यहाँ पे देखिए कुछ Changing आ गया, इसी बात को सेम वही बात कही गई है, लेकिन इसमें बहुत सारे Changing आ गए हैं। तो क्या-क्या Changing इसमें आया? एक तो सेट टू के जगह पे हो गया टोल्ड, सेट टू के जगह पे टोल्ड हो गया। और इसके बाद देखिए यहाँ पे जो यू था, यू के जगह पे आई हो गया, आर के जगह पे वॉज हो गया, और जहाँ पे हल्का सा विराम यानी कि जहाँ पे इसमें कॉमा इन्वर्टेड कॉमा है वहाँ पे दैट भी लगा हुआ, कनेक्टिव वर्ड लग गया है दोनों बातों को ज्वाइन करने के लिए। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे जो टुडे था, टुडे चेंज हो गया किसमें, दैट डे में। तो यहाँ पे Indirect speech में इतने सारे Changing आ गए हैं। तो narration में हमें यही सीखना होता है कि जब हम उसको Indirect speech में कहते हैं किसी भी बात को, तो उसमें क्या-क्या Changing आता है और कैसे आता है। तो यही चीज़ आपको इसमें सीखना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारा Direct speech है, अगर इसको हम देखें तो ये दो पार्ट में डिवाइड है। Direct speech हमारा दो पार्ट में डिवाइड है। जैसे यहाँ पे she said to me, ये यहाँ पे एक पार्ट हो गया। You are looking handsome today, ये यहाँ पे दूसरा पार्ट हो गया। तो जो हमारा Direct speech है वो दो पार्ट में डिवाइड होता है। तो यहाँ पे जो पहला पार्ट है she said to me, इसको हम कहते हैं रिपोर्टिंग स्पीच, इसको कहते हैं रिपोर्टिंग स्पीच।
और ये जो दूसरा पार्ट है you are looking handsome today, इसको हम कहते हैं रिपोर्टेड स्पीच। तो ये जो हमारा Direct speech होता है ये डिवाइड होता है दो पार्ट्स में, एक होता है रिपोर्टिंग स्पीच और एक होता है रिपोर्टेड स्पीच, जिसके बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है। फ्रेंड्स, ये टॉपिक आप सभी के लिए, चाहे आप टेंथ स्टैंडर्ड में हैं या फिर आप ट्वेल्थ क्लास में हैं या फिर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो ये सभी वीडियोस आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो Direct speech हमारा है दो पार्ट में डिवाइड हो गया, एक हो गया रिपोर्टिंग स्पीच और एक हो गया रिपोर्टेड स्पीच। तो फ्रेंड्स, अब अगर हम ध्यान दें कि यहाँ पे जो हमारा पहला पार्ट है रिपोर्टिंग स्पीच, ये जो रिपोर्टिंग स्पीच है ये डबल इन्वर्टेड कॉमा के बाहर लिखा गया है, और ये जो दूसरा पार्ट है you are looking handsome today, ये डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिखा गया है। तो जो पार्ट हमारा डबल इन्वर्टेड कॉमा के बाहर वाला होता है उसको हम कहते हैं रिपोर्टिंग स्पीच, और जो पार्ट डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर होता है उसको हम कहते हैं रिपोर्टेड स्पीच। रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं इसको। और इसमें बताया क्या जाता है, रिपोर्टिंग स्पीच में ये बताया जाता है कि किसने किससे कहा। रिपोर्टिंग स्पीच में केवल इतना बताया जाता है कि किसने किससे कहा, यानी कि इसमें स्पीकर और लिसनर की बात होती है। स्पीकर और लिसनर की बात होती है कि कहने वाला कौन था और सुनने वाला कौन था, ये बताया जाता है किसमें, रिपोर्टिंग स्पीच में। और रिपोर्टेड स्पीच में ये बताया जाता है कि स्पीकर ने क्या कहा। रिपोर्टेड स्पीच में ये होता है कि स्पीकर ने क्या कहा है। अब देखिए जो इसका रिपोर्टिंग स्पीच है इसमें भी तीन पार्ट हैं। जो रिपोर्टिंग स्पीच है इसमें भी तीन पार्ट्स हैं। तो देखिए सबसे पहले इसमें क्या आया हुआ है, शी। इसमें शी क्या है, जो इस बात को कह रही है कि you are looking handsome today. She इसमें क्या है, स्पीकर है, बात को कहने वाली है ये। तो यहाँ पे शी क्या हो गया, रिपोर्टिंग स्पीच का सब्जेक्ट है ये। और इसमें जो सेड टू आया हुआ है, सेड क्या है, एक वर्ब है। तो जब ये रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब है इसलिए इसको हम कहते हैं रिपोर्टिंग वर्ब। तो इसमें सेड टू क्या हो गया, सेड टू हो गया रिपोर्टिंग वर्ब। और इसमें मी क्या है, ये एक ऑब्जेक्ट है। किससे कहा गया, मी इसमें ऑब्जेक्ट है, तो इसको हम कहते हैं रिपोर्टिंग ऑब्जेक्ट। तो यानी कि जो हमारा रिपोर्टिंग स्पीच होता है इसमें तीन पार्ट होते हैं, रिपोर्टिंग सब्जेक्ट, रिपोर्टिंग वर्ब और रिपोर्टिंग ऑब्जेक्ट। ये तीन पार्ट इसमें होते हैं। अब फ्रेंड्स ये सभी चीज़ें आपको क्यों बताई जा रही हैं, जो भी आपको Changing करने का रूल बताया जाएगा, Changing करने का जितने भी रूल हैं उसमें आपको ऐसे बताया जाएगा कि अगर आपका रिपोर्टिंग स्पीच इस टेंस में है तो रिपोर्टेड स्पीच को उस टेंस में चेंज कर देते हैं। तो अगर आपको ये पता ही नहीं है कि रिपोर्टिंग स्पीच क्या है, रिपोर्टेड स्पीच क्या है, तो आप कैसे इस रूल को समझ पाएंगे। तो इसलिए फ्रेंड्स आई होप आपको अब ये इतना तो अच्छे से समझ में आ गया होगा कि रिपोर्टिंग स्पीच क्या होता है और रिपोर्टेड स्पीच क्या होता है। अब फ्रेंड्स आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी आ, हमारा Direct speech होता है उसका जो सब्जेक्ट है और जो ऑब्जेक्ट है ये कभी भी चेंज नहीं होता है पूरे narration में।
रिपोर्टिंग स्पीच यानी कॉमा के बाहर वाले का सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट, ये दो चीज़ें कभी भी चेंज नहीं होती हैं, इसको आप ध्यान रखेंगे। पूरे narration में रिपोर्टिंग स्पीच का सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट कभी भी चेंज नहीं होता है, बल्कि इसी दोनों के अनुसार ही रिपोर्टेड स्पीच का जो प्रोनाउन है वो चेंज होता है। तो यानी कि कॉमा के बाहर केवल एक ही Changing आपको पढ़ना है, रिपोर्टिंग वर्ब का Changing. कॉमा के बाहर केवल एक ही Changing होता है जो इसमें सेड आता है, जो इसका रिपोर्टिंग वर्ब होता है, केवल वही चेंज करना होता है। अब फ्रेंड्स इसके बाद देखिए इसमें Changing क्या क्या आया था। एक तो इसमें रिपोर्टिंग वर्ब चेंज हुआ था, सेड टू के जगह पे टोल्ड हो गया, लेकिन इसका जो सब्जेक्ट है she, object है मी, ये चेंज नहीं हुआ है। अब इसके बाद जो हमारा Direct speech होता है इसमें दो पार्ट होते हैं, लेकिन दोनों को ज्वाइन नहीं किया गया होता है। लेकिन जब हम उसको Indirect speech में चेंज करते हैं तो दोनों पार्ट्स को हमें क्या करना होता है, कंबाइन करना होता है। वास्तव में narration में भी दो पार्ट को यानी कि रिपोर्टिंग स्पीच और रिपोर्टेड स्पीच दोनों को हमें कंबाइन करना होता है। और अगर कंबाइन करना है, जोड़ना है कोई चीज़, तो हमें कुछ फेविक्विक तो वहाँ पे लगाना ही पड़ेगा। अगर किसी दो चीज़ को ज्वाइन करना है तो बीच में हमें गम या फेविक्विक लगाना पड़ेगा। और वर्ड्स, फ्रेजेस या फिर सेंटेंसेस को जोड़ने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, कंजंक्शन का यूज़ करते हैं, जिसको हम कनेक्टिव वर्ड भी कह सकते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमें कनेक्टिव वर्ड का भी यूज़ करना पड़ता है, जो कि अलग-अलग सिचुएशन में कनेक्टिव वर्ड भी अलग-अलग लगता है, लेकिन पूरे narration में सबसे ज़्यादा दैट का ही यूज़ होता है एज अ कनेक्टिव वर्ड। तो आपको ये सभी चीज़ें पता चलेंगी कब आपको दैट का यूज़ करना है और कब दैट का यूज़ नहीं करना है, इफ़ का यूज़ करना है, टू का यूज़ करना है, कब वेदर का यूज़ करना है। तो ये सभी चीज़ें आपको आगे पता चलेंगी। तो यहाँ पे हमें कनेक्टिव वर्ड भी लगाना पड़ता है। अब इसके बाद अगला Changing इसमें क्या हुआ है, प्रोनाउन में Changing है। यहाँ पे यू देखिए, ये सेकंड पर्सन का प्रोनाउन था और यहाँ पे आई हो गया, फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन हो गया। तो यहाँ पे इसका प्रोनाउन भी चेंज हुआ है। और इसके अलावा ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस का था, you are looking handsome today, present continuous, यहाँ पे वॉज हो गया आर के जगह पे, यानी इसको पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में चेंज किया गया है। तो यानी कि इसके टेंस में भी Changing होता है। अब इसके अलावा देखिए यहाँ पे जो टुडे आया हुआ था, टुडे को चेंज किया गया है that day में। तो ये सब भी Changing आपको याद करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स I hope आपको इतना तो बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आज हम इस वीडियो में आपको केवल इसमें प्रोनाउन का Changing सिखाने वाले हैं, क्योंकि इसी में आपको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। मुझे पता है कि प्रोनाउन में Changing करने में आपको दिक्कत आती है। तो आज इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं कि हम प्रोनाउन में Changing कैसे करते हैं। और पूरे narration में, पूरे narration में चाहे वो किसी भी कैटेगरी का, किसी भी टाइप का सेंटेंस होता है, उसमें आपको प्रोनाउन में Changing करना ही पड़ता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना।
तो देखिए फ्रेंड्स, प्रोनाउन में Changing करने का जो रूल होता है इसके लिए आपको क्या-क्या चीज़ें आनी चाहिए। सबसे पहली बात, आपको पर्सन पता होना चाहिए और दूसरी बात आपको केस पता होना चाहिए। पर्सन और केस ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है आपको, अ, प्रोनाउन में Changing सीखने के लिए। आपको पर्सन पता होना चाहिए और केस पता होना चाहिए। तो I hope आपको पर्सन और केस तो याद होगा, और अगर नहीं याद है तो जल्दी से हम इसको भी देख लेते हैं, केस और पर्सन भी। तो देखिए फ्रेंड्स, प्रोनाउन में Changing हमें करना है तो जो हमारा केस होता है ये तीन होते हैं, जिसको हम कहते हैं सब्जेक्टिव केस, ऑब्जेक्टिव केस और पॉजेसिव केस। ये तीन केस होते हैं, सब्जेक्टिव केस, ऑब्जेक्टिव केस और पॉजेसिव केस। और सब्जेक्टिव को, केस को ही हम नॉमिनेटिव केस भी कहते हैं, चाहे आप सब्जेक्टिव केस कहें चाहे नॉमिनेटिव केस भी कह सकते हैं। तो सब्जेक्टिव केस, ऑब्जेक्टिव केस और पॉजेसिव केस, ये तीन केस होते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मान लेते हैं हमारा प्रोनाउन है आई। आई किस, किस रूप में यूज होता है? एक सब्जेक्ट के रूप में यूज होता है, यानी कि आई क्या है, हमारा सब्जेक्टिव केस है। तो आई का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है? मी होता है। और पॉजेसिव केस क्या है? माई है, और एक माइन भी होता है जो बहुत कम यूज होता है। अब इसके बाद आई के बाद मान लेते हैं सब्जेक्टिव केस हमारा वी है। वी का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है? अस, और पॉजेसिव केस होता है आवर और आवर्स होता है। अब मान लेते हैं हमारा सब्जेक्टिव केस है यू, यू का ऑब्जेक्टिव केस भी होता है यू और पॉजेसिव केस होता है योर और एक होता है योर्स। अब इसके बाद मान लेते हैं हमारा सब्जेक्टिव केस है दे, दे का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है? देम, पॉजेसिव केस क्या होता है? दियर या फिर दियर्स भी कह सकते हैं। अब इसके बाद मान लेते हैं सब्जेक्टिव केस ही है, तो ही का ऑब्जेक्टिव केस होता है हिम और पॉजेसिव केस होता है हिज, और शी का ऑब्जेक्टिव केस भी हर और पॉजेसिव केस भी हर होता है। अब अगर इट है तो इट का ऑब्जेक्टिव केस भी इट होता है, लेकिन पॉजेसिव केस इट्स होता है। और यहाँ पे ध्यान देंगे इट्स में यहाँ पे टी के बाद कॉमा नहीं लगा हुआ है, Direct I T S होना चाहिए उसमें, तभी वो पॉजेसिव केस होगा। अगर यहाँ पे कॉमा भी लग जाए टी के बाद तो वो इट इज़ कहलाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हो गए हमारे सबसे मेन जो प्रोनाउन होते हैं उसके तीनों केसेस। तो इसमें हम इसको तीन कैटेगरी में रखते हैं। सबसे पहले ऊपर के जो दो चीज़ें हैं आई और वी, आई और वी।
ये किस में आते हैं? ये सभी हैं फर्स्ट पर्सन। आई और वी क्या है? ये फर्स्ट पर्सन है। और इसके जो सभी केसेस हैं I, me, my, we, us, our, ये सभी किस में आएंगे? फर्स्ट पर्सन में। अब इसके अलावा जो सेकंड वाला यहाँ पे है यू, यू के जो तीनों केसेस हैं ये आते हैं सेकंड पर्सन में। सेकंड पर्सन में केवल एक ही प्रोनाउन आता है यू, और इसके जो सभी केसेस हैं तो I, me, my, we, us, our, ये सभी क्या हो गए? फर्स्ट पर्सन। और यू, यू, योर, ये हो गया सेकंड पर्सन। और बाकी जो बचे हुए हैं ये सभी हैं third person, he, she, it, they, और इसके सभी केसेस ये सब थर्ड पर्सन है। तो जब भी हमें प्रोनाउन में Changing करना होता है, ये क्या है? थर्ड पर्सन है। तो प्रोनाउन में Changing करने का रूल क्या है कि third person no changing, third person में हमें कोई भी Changing नहीं करना होता है। यानी कि डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर अगर ये तीसरे खाने में जितने भी प्रोनाउन हैं, they, them, their, he, him, his, she, her, it, it या इट्स, इसमें से कोई भी अगर प्रोनाउन आता है रिपोर्टेड स्पीच में यानी कॉमा के अंदर, तो उसमें आपको कोई भी Changing नहीं करना है। प्रोनाउन में Changing केवल हम तभी करते हैं जब जो हमारा प्रोनाउन है रिपोर्टेड स्पीच का वो या तो फर्स्ट पर्सन का हो या फिर वो सेकंड पर्सन का हो। केवल फर्स्ट या सेकंड पर्सन के प्रोनाउन को चेंज किया जाता है, थर्ड पर्सन का प्रोनाउन कभी भी चेंज नहीं होता है। अब कैसे चेंज किया जाता है, इसके लिए आप एक फॉर्मूला याद रख सकते हैं, सन बटा एक सौ तेईस। ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। प्रोनाउन में Changing करने का ये फॉर्मूला है सन बटा एक सौ तेईस। अब यहाँ पे जो सन लिखा गया है ये हमने लिखा है रिपोर्टिंग स्पीच के लिए, और जो एक सौ तेईस है ये है रिपोर्टेड स्पीच के लिए, यानी कॉमा के अंदर वाले के लिए। तो अब हम इसके माध्यम से, इस फॉर्मूले के माध्यम से अब हम प्रोनाउन में Changing कैसे कर सकते हैं। और फ्रेंड्स आपको इसमें ये भी कंफ्यूजन होगा कि यहाँ पे जो यू है, जब इसका सब्जेक्टिव केस भी यू है, ऑब्जेक्टिव केस भी यू है, तो हम कैसे पहचानेंगे कि ये सब्जेक्टिव वाला यू है कि ऑब्जेक्टिव वाला यू है। तो ये बहुत ही सिंपल है पहचानना। अगर वो you verb के पहले आया है तो सब्जेक्टिव केस है, और अगर वर्ब के बाद आया है तो ऑब्जेक्टिव केस है, क्योंकि ऑब्जेक्ट हमेशा वर्ब के बाद आता है। ठीक यही बात इट में भी लागू होती है कि अगर इट भी वर्ब के पहले आया तो सब्जेक्टिव केस, वर्ब के बाद आया तो ऑब्जेक्टिव केस। तो इसमें भी अब आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। तो अब हम देख लेते हैं कि हम सन बटा एक सौ तेईस इस फॉर्मूले का यूज़ करके हम प्रोनाउन में Changing कैसे कर सकते हैं। तो इसका मतलब क्या है, रिपोर्टेड स्पीच का सबसे पहले हमें क्या देखना होगा, पर्सन देखना होगा। सबसे पहले हमें पर्सन देखना है। पहले पर्सन पे आओ और उसके बाद केस पे आओ। तो यानी कि सबसे पहले हमें क्या देखना है, सबसे पहले हमें कॉमा के अंदर का जो प्रोनाउन है उसका पर्सन देखना है कि वो कौन सा पर्सन है।
तो मान लेते हैं कि यही हमारा एक Direct speech है, you are looking handsome today. अब इसमें एक प्रोनाउन आया हुआ है कॉमा के अंदर, केवल एक ही प्रोनाउन आया हुआ है यू। अब यू को हम कैसे चेंज करेंगे? सबसे पहले इसका हमें क्या देखना होगा, पर्सन देखना होगा। सबसे पहले हमें प्रोनाउन का पर्सन देखना है। तो यू कौन सा पर्सन है? यू है सेकंड पर्सन। सेकंड पर्सन में केवल एक ही प्रोनाउन आता है यू। तो ये तो कभी भूलना ही नहीं चाहिए कि you second person, ये हमेशा याद होना चाहिए। तो यू हमारा सेकंड पर्सन है। अब सेकंड पर्सन को हम चेंज करेंगे। यहाँ पे एक दो तीन का मतलब क्या है, first person, second person, third person. तो यू जो हमारा सेकंड पर्सन है, तो अब टू के ऊपर क्या आया, ओ आया हुआ है। तो यानी कि जब सेकंड पर्सन का हमारा प्रोनाउन होगा तो उसको हम चेंज करेंगे रिपोर्टिंग स्पीच के ऑब्जेक्ट के अनुसार, यानी कि कॉमा के बाहर वाले ऑब्जेक्ट के अनुसार। जब भी कॉमा के अंदर का जो प्रोनाउन है वो सेकंड पर्सन का होगा तो उसको हमें चेंज करना है कॉमा के बाहर का जो ऑब्जेक्ट है उसके अनुसार। तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट मी है, यानी कि यू को हमें चेंज करना है मी के अनुसार। अब इतना तो हमें पता चल गया कि you second person है तो ऑब्जेक्ट मी के अनुसार चेंज होगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि यू के स्थान पे हम यहाँ पे सीधे मी लिख दें। अब यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी केस की। पर्सन के बाद हमें केस भी देखना है। तो हमें किसका केस देखना है? कॉमा के अंदर वाले का ही पर्सन और केस दोनों देखना है, जो कॉमा के अंदर है, यानी कि यू का ही हमें अब केस देखना है। तो यू यहाँ पे कौन सा केस है? देखिए इसमें वर्ब जो है आर और लुकिंग ये सब क्या है, इसके पहले आया हुआ है। यहाँ पे you verb के पहले आया है, अर्थात ये सब्जेक्टिव केस है। तो जब you subjective case है तो इसके स्थान पे मी का हमें सब्जेक्टिव केस ही लिखना पड़ेगा। और अगर आपको याद हो कि मी का सब्जेक्टिव केस आई होता है तो यहाँ पे हम सीधे आई का यूज कर देंगे। यानी कि आपको पर्सन और केसेस ये याद होने चाहिए, तभी आप प्रोनाउन में Changing कर पाएंगे। तो इसीलिए हमने यहाँ पे यू को आई में चेंज कर दिया था। तो ये तो हो गई सेकंड पर्सन का प्रोनाउन होने पर। जब भी कॉमा के अंदर मान लीजिए और एग्जाम्पल इसके हम देख लेते हैं, जैसे कहना हुआ he said, he said to me I like your, I like your watch. He said to me I like your watch. तो मान लेते हैं ये एक Direct speech है, he said to me I like your watch. तो अब यहाँ पे देखिए कॉमा के अंदर दो प्रोनाउन आए हुए हैं, एक है आई और दूसरा है योर। इसमें दो प्रोनाउन आए हैं।
तो अगर हमें प्रोनाउन में Changing करना है, ये सब जो चेंज होता है इसको हम ऐसे ही अभी कर देते हैं। इस ये सभी चीज़ें आपको बाद में बताई जाएंगी। सबसे पहले आपको हम प्रोनाउन का Changing बता रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए अब आई आ गया है, आई को हमें चेंज करना है तो सबसे पहले इसका हम क्या देखेंगे, पर्सन। तो आई कौन सा पर्सन है, आई और we first person, और फर्स्ट पर्सन को हम चेंज करेंगे सब्जेक्ट के अनुसार। और किस सब्जेक्ट के अनुसार, कॉमा के बाहर वाले। तो कॉमा के बाहर देखिए सब्जेक्ट क्या है, ही है, यहाँ पे सब्जेक्ट ही है, तो यानी ही के अनुसार हमें आई को चेंज करना है। लेकिन अब यहाँ पे हम क्या ही लिखें या ही का कौन सा केस लिखें, इसके लिए हमें आई का केस देखना पड़ेगा। तो आई यहाँ पे सब्जेक्टिव केस है, इसलिए ही का सब्जेक्टिव केस ही ही लिखा जाएगा, क्योंकि ही भी सब्जेक्टिव केस है और आई भी सब्जेक्टिव केस है। तो जब केस सेम रहेगा तो आप वही Direct लाके यहाँ पे रख सकते हैं। तो यहाँ पे आई सब्जेक्टिव केस था इसलिए सब्जेक्टिव केस ही लिखा गया। लेकिन अब इसके और आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे लाइक का लाइक्ड हो जाएगा। अब योर यहाँ पे आया हुआ है, योर ये भी एक प्रोनाउन है, लेकिन कौन सा पर्सन, सबसे पहले इसका क्या देखना है, पर्सन देखना है। तो योर सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन को हम चेंज करेंगे ऑब्जेक्ट के अनुसार, और ऑब्जेक्ट इसमें क्या है, मी है। तो अब ऐसा भी नहीं कि योर के जगह पे सीधे मी को ला के रख दें, अब इसका हमें केस देखना पड़ेगा, पर्सन के बाद हमें केस देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए योर कौन सा केस है, योर पॉजेसिव केस है। योर कौन सा केस है, पॉजेसिव केस है। तो इसके जगह पे हमें मी का पॉजेसिव केस लिखना पड़ेगा। जो केस है कॉमा के अंदर जो प्रोनाउन आया वो जो केस है उसका वही केस हमें लिखना होगा कॉमा के बाहर वाले प्रोनाउन का। तो मी का हम यहाँ पे कौन सा केस लिखेंगे, पॉजेसिव केस। तो मी का पॉजेसिव केस क्या होता है, माई होता है, इसलिए यहाँ पे माई हो गया। तो ये हो गया he told me that he liked my watch. तो इसके बाद फ्रेंड्स हम देख लेते हैं कभी कभार क्या होता है कि हमारा जो रिपोर्टिंग स्पीच है इसमें एक नाउन आ जाता है और रिपोर्टेड स्पीच में प्रोनाउन आया होता है, तो आपको नाउन के स्थान पर प्रोनाउन का यूज़ करना भी आना चाहिए। तो ऐसे भी हम कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। मान लेते हैं ये हमारा एग्जाम्पल है, the teacher said to the children you do not show me your homework. अब इसमें आपको अभी इसका टेंस में कैसे Changing होता है और बाकी सब Changing आपको अभी ध्यान नहीं देना, आपको केवल अभी देखना है प्रोनाउन में हम Changing कैसे करते हैं। तो देखिए इसको जब हम Indirect में चेंज करते हैं तो यहाँ पे आपको पहले भी बताया गया कि रिपोर्टिंग स्पीच का सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट कभी भी चेंज नहीं होता है। तो सब्जेक्ट को हम एज इट इज़ लिखेंगे, यहाँ पे हो जाएगा द टीचर, अब केवल सेट टू को हम चेंज करेंगे तो यहाँ पे टोल्ड हो जाएगा, और ये कैसे होता है ये सब बताया जाएगा। द चिल्ड्रन यहाँ पे है ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट को भी हम एज इट इज़ लिखते हैं, तो हो गया the teacher told the children. अब कॉमा की जगह पे आपको दैट का यूज कर देना है, और यहाँ पे देखिए यू एक प्रोनाउन है। अब इस प्रोनाउन में Changing कैसे करना है आपको यही सीखना है। तो देखिए यू यहाँ पे सबसे पहले हमें इसका क्या देखना है, पर्सन देखना है। पहले पर्सन को हम देखेंगे और उसके बाद हमें केस देखना होगा। तो यू कौन सा पर्सन है, second person. You second person है, और सेकंड पर्सन को हम किसके अनुसार चेंज करते हैं, ऑब्जेक्ट के अनुसार। यू है सेकंड पर्सन, उसको ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज करना है, यानी कि यू को हमें चेंज करना है चिल्ड्रेन के अनुसार। तो ऐसा नहीं कि हम यहाँ पे सीधे चिल्ड्रेन लिख देंगे, क्योंकि एक बार इस सेंटेंस में यहाँ पे चिल्ड्रेन आ चुका है तो दूसरी बार हम इसके स्थान पे एक प्रोनाउन का यूज़ करेंगे। चिल्ड्रेन ही नहीं लिखेंगे बल्कि इसके स्थान पे प्रोनाउन का यूज़ करना होगा। अब प्रोनाउन का यूज हम कैसे करते हैं एक नाउन के स्थान पे, उसका हमें पहले नंबर देखना पड़ेगा। चिल्ड्रेन यहाँ पे प्लूरल नंबर है, चिल्ड्रेन क्या है, प्लूरल है, यानी कि बहुवचन है। और ये कौन सा पर्सन है, ये थर्ड पर्सन है, थर्ड पर्सन प्लूरल है, थर्ड पर्सन प्लूरल है। अब जब हम इसके स्थान पे एक प्रोनाउन का यूज कर रहे हैं तो वो प्रोनाउन भी थर्ड पर्सन का होना चाहिए और प्लूरल होना चाहिए। तो थर्ड पर्सन प्लूरल प्रोनाउन क्या होता है, दे होता है। तो इसलिए यहाँ पे चिल्ड्रेन के स्थान पे दे का यूज हो जाएगा। वैसे भी आपको याद रखना कि अगर नाउन हमारा प्लूरल है तो वो कोई भी पर्सन हो उसको हमें दे में ही चेंज करना होगा। और अगर सिंगुलर होगा तो उसका आपको जेंडर भी देखना पड़ेगा। अगर सिंगुलर होगा तो उसका आपको जेंडर भी देखना पड़ेगा। मान लीजिए यहाँ पे अगर राधा होता तो राधा के लिए हमें शी का यूज करना पड़ता। अगर यहाँ पे मोहन होता तो मोहन के लिए हमें यहाँ पे ही का यूज करना पड़ता। लेकिन मोहन एंड राधा अगर दोनों हो, मोहन और राधा दोनों हो, अब दो लोग हो गए, एक से दो अगर हो गए तो हमें प्रोनाउन दे का यूज करना होगा। तो यहाँ पे चिल्ड्रेन है, एक से ज़्यादा है, इसलिए दे का यूज हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पे you subjective case था, यू यहाँ पे कौन सा केस है, सब्जेक्टिव केस, वर्ब के पहले आया, इसलिए हमने यहाँ पे सब्जेक्टिव केस दे लिखा हुआ है। अब इसके बाद देखिए डू नॉट यहाँ पे है, इसको चेंज कर देते हैं डिड नॉट में। और इसके बाद है शो, वर्ब हमारा है शो। अब यहाँ पे देखिए एक और प्रोनाउन आ गया मी। अब मी का सबसे पहले क्या देखेंगे, पर्सन देखेंगे। मी कौन सा पर्सन, फर्स्ट पर्सन, और फर्स्ट पर्सन को सब्जेक्ट के अनुसार चेंज करना है। और सब्जेक्ट इसमें क्या है, टीचर है। सब्जेक्ट इसमें टीचर है, और टीचर को जनरली क्या मानते हैं, ही मानते हैं। अब क्योंकि मी ऑब्जेक्टिव केस है इसलिए ही का हमें ऑब्जेक्टिव केस लिखना होगा, तो यहाँ पे हिम हो गया।
अब इसके बाद देखिए मी के बाद भी एक प्रोनाउन इसमें आ गया है योर. अब योर क्या है, ये सेकंड पर्सन है, तो सेकंड पर्सन को हम चेंज करेंगे ऑब्जेक्ट यानी कि चिल्ड्रन के अनुसार, और चिल्ड्रन प्लूरल है तो इनको क्या मानेंगे, इनको दे माना गया है। तो अब हम इसका केस देखेंगे, पर्सन के बाद हम केस देखेंगे। तो योर यहाँ पे पॉजेसिव केस है तो इसके जगह पे दे का पॉजेसिव केस क्या हो जाएगा, दियर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से हमें ये सन बटा एक सौ तेईस इस फॉर्मूले का यूज़ करके प्रोनाउन में Changing करना है। और अगर कॉमा के अंदर कोई थर्ड पर्सन का ही प्रोनाउन आ जाए तब आपको उसमें कोई भी Changing नहीं करना है। यानी कि अगर कॉमा के अंदर ही आ जाए तो आप उसको ही ही लिखेंगे, अगर हिम आ जाए तो हिम ही लिखेंगे, दे आ जाए तो दे ही लिखेंगे, दियर अगर आ जाए तो दियर ही रहेगा। यानी कि अगर थर्ड पर्सन का प्रोनाउन है तो उसमें आपको Changing करने की ज़रूरत नहीं है, केवल फर्स्ट और सेकंड पर्सन के प्रोनाउन को ही चेंज किया जाता है। तो फ्रेंड्स आई होप आपको अब ये प्रोनाउन में Changing करना बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद हम आपको नेक्स्ट रूल्स अगले वीडियोस में बताएंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, और अगर आप ऐसे ही वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching.